हेलो हेलो फ्रेंड, नमस्ते। कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे। और यह दोपहर का टाइम है तो मैं इधर धूप में बैठी थी नीचे, लगभग बज रहा होगा पौने दो। और मैंने सोचा ये सब्ज़ी मैंने धो के रखी थी बीन्स वगैरह, अगर पूरा वीडियो देखना और वीडियो बहुत अच्छा है आगे तो सब्ज़ी जो शाम लेके आए थे तो मैंने सोचा कि ना बीन्स अगर धो के ऐसे ही रख दो सुखा के तो वो ख़राब हो जाती है। मैंने सोचा इनको काट के रख देती हूँ। तो बस ये काट के मैं बीन्स को रख दूँगी। साग वगैरह भी मुझे साफ़ करना रखा है। और ना अब जो टेस्ट ठंड पड़ रही ना अच्छी खासी, तब साग वगैरह में कोई भी सब्ज़ी खाओ टेस्ट आ रहा था, वो अब नहीं आ रहा। मेथी पालक में वो वाला टेस्ट पहले वाला अब नहीं है, जो सीज़न के टाइम होता है। मतलब अभी चल रहा है मेथी पालक, बहुत ज़्यादा चल रहा है, पर टेस्ट नहीं है वो वाला। मैंने साग बनाया तो ये देखिए इसमें इस तरह के ये डिब्बे मैं फेंकती नहीं हूँ मतलब सॉरी ज़्यादा होते तो फेंक भी देती हूँ। दो एक ये रखा है ऐसा तो इनमें मैं जो भी काट के सब्ज़ी रख देती हूँ तो कटी हुई सब्ज़ी जल्दी से ख़राब नहीं होती। तो ये देखिए मेथी इतनी ज़्यादा मेथी ख़राब निकली थी, रात को लेके आए थे और ये देखिए इतनी बड़ी बड़ी है। मतलब आधा किलो मेथी में ढाई सौ ग्राम मेथी नहीं निकली होगी, बहुत मुश्किल से। तो इनको सबको साफ़ करके पालक भी है, ये देखिए कितना सारा। और आज इवनिंग रूटीन है तो देखिए मैं शाम का इवनिंग का आ, मतलब दोपहर से लेके आफ्टरनून से और इवनिंग तक कैसे करती हूँ रूटीन पूरा है तो आप लोग देखिए ज़रूर। और ये देखिए इतने सारे कपड़े धुलाई किए थे मैंने, शॉल वगैरह सारा कुछ धुलाई किया था, तो मैं उन्हें उठा के रख रही हूँ। बेटा पड़ा है इधर, वो पैर कपड़ों पर रख रहा था तो मैं उसमें मार रही थी कि कपड़े धुले हुए हैं और तू इस पर पैर रख रहा है। तो कपड़े मैंने बहुत सारे, क्योंकि गर्म कपड़े जिस दिन धुलो ना शॉल वगैरह तो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो बस मैं इनको सारों को तय लगा के रख दूँगी। और कुछ इत, इसी तरह से मेरा मतलब पूरा दिन जाता है। कोई सोचेगा कि काम नहीं होता है, काम नहीं होता है, तो काम सब कुछ है। और इसी तरह से मेरा पूरा दिन जाता है। और एक जो भैया ने बोला था मुझे कि मतलब मैंने बोला था एक वीडियो में कि मायके ससुराल में क्यों नहीं जाती हूँ, तो देखिए मैं मायके बहुत रही हूँ <laughs> और जाना उतना ही चाहिए कि मतलब मैं अब तो पहले जब मेरी शादी हुई थी, आप मेरी कहानी सुनोगे तो मेरे हस्बैंड फौज में हैं, तो मैं ज़्यादातर मम्मी के घर रहती थी और दो सिस्टर हैं हम एक घर में, तो मम्मी मम्मी के घर ज़्यादा रहती थी। फिर उसके बाद में मैं साथ में चली गई, साथ में जाने के बाद मैंने बेटा भी मम्मी के घर से ही पढ़ाना शुरू किया था।
फिर मैं साथ में चली गई। साथ में जाने के बाद मेरी मम्मी की डेथ हो गई तो मैं लगातार दो साल रही और फिर बोलते हैं ना कि मायके में भी उतना ही जाना चाहिए जितनी इज़्ज़त हो, अगर ज़्यादा पड़े रहोगे तो वो ठीक नहीं है। और माँ का प्यार सच में माँ बाप का प्यार भाई भाभी हैं और ये नहीं है। मैं नहीं बोलूँगी, मैं देखिए दूसरे घर से मेरी भाभी आई हैं तो मैं भाभियों के लिए कोई मेरी बुराई नहीं है, कुछ भी नहीं है। हम, मैं बोलूँगी भाभी ये हैं, हम भी दूसरे घर आए, भाभियाँ बहुत अच्छी हैं, पर मैं नहीं जाती हूँ। कमी मतलब अपने में ही होती है, ये नहीं है हम दूसरे में बता रहे हैं। पर अब मेरा बच्चा पढ़ने लगा है बेटा तो मैं नहीं जाती हूँ। अब इतना किसी के पास टाइम नहीं रहता। और मेरे में क्या है ना कि मेरे को कोई कुछ भी बात बोल दे तो मेरे दिल से लग जाती है वो बात। बहुत बर्दाश्त करती हूँ, बहुत करती हूँ, पर जब मेरे <laughs> मतलब उसको ठेस पहुँचाए ना तो मुझे बहुत गंदा और मैं ससुराल में भी मतलब दो सिस्टर हैं तो सभी के होता है। और ना मेरा किसी से झगड़ा, ना किसी से कुछ, मैं ससुराल में भी नहीं जाती। और आप लोगों को पता है कि इधर दिल्ली में आकर के तो आ, क्या है ना, ये देखिए। और फिर मैंने थोड़ा सा टाइम बचाना तो मैंने सोचा ये दलिया कढ़ाई चिकनी हो रही, दलिया भून के रख दूँ और मूँगफली भून लूँ। तो ससुराल में भी मेरा जाना नहीं होता और फिर मैं शुरू से बाहर रही हूँ, बेटा मेरा बाहर तो उसे गाँव में इतना अच्छा भी नहीं लगता है। फिर क्या है ना कि बेटे की भी पढ़ाई चल रही है और हस्बैंड का यहाँ मतलब हमारा ये नहीं है, ये ऑफ़िस है इधर। बटालियन होती है तो उसमें क्या होता है ना कि खाना वगैरह अंदर ही रहता है तो इसलिए मैं नहीं जाती हूँ कहीं भी। और ससुराल में कम रही हूँ तो इसलिए मेरा कम वो रहता है। तो हाँ इसलिए नहीं जाती, सारा रीज़न यही है। और हर जगह ही मैं सोचती हूँ कि जहाँ कम जाओ, इज़्ज़त तभी बनी रहती है, अगर हम पड़े रहेंगे पड़े रहेंगे ज़्यादा तो कहीं भी इज़्ज़त नहीं होती है। तो ये देखिए, मेरे जो घर से सिस्टर ने, छोटी वाली ने भेजा था मावा, एक किलो के करीब मावा था तो मैंने कुछ मावा के लड्डू बनाऊँगी और कुछ ये देखिए गरम किया था ना मावा, उसमें ही बूरा डाल दिया तो इसको अच्छे से भून लिया है बूरा को, ऐसे कि जमने लगा है तो इसकी थोड़ी सी की मिल्क केक बना दूँगी। और मेरा पूरा दिन ऐसे ही जाता है तो आपको बता दिया होगा ससुराल मायके का रीज़न। और देखिए सबके छोटा मोटा जब हो जाता है ना, कुछ ना कुछ बात हो जाए तो घर में सभी के चलता है, मेरा ऐसा नहीं है कि मैं किसी से झगड़ा करूँ या ना मेरा मायके में झगड़ा है ना ससुराल में झगड़ा है। ये है कि मेरे को मतलब कोई हँसी में भी बोल दे तो दिल से बात लग जाती है, बस यही है। और जाने की बात रही तो जाने की मेरा इतना टाइम ही नहीं रहता, बहुत रही हूँ, बहुत रही हूँ तो उससे पेट भर गया रहते रहते और मायके में बहुत रही हूँ तो इसलिए अब उनके घर दो साल जब रह के आई थी तो अब उनका घर संभालने वाले आ गए तो हमारे भी बच्चे पढ़ने लायक हो गए तो अब वैसे भी जाना नहीं है। तो कुछ मिल्क केक मैंने जमा के रख दी है और कुछ ये लड्डू बना रही हूँ। तो कुछ लड्डू तो मैंने ऐसे ही मावा और जो गोला भेजा था उसने वो कद्दूकस कर लिया। तो बूरा डाला मैंने थोड़ा सा, क्योंकि ज़्यादा बूरे से अच्छे नहीं लगते तो वो बहने लगा। तो फिर मैं क्या करूँगी, अभी देखना आप लोग बना के देख रही हूँ पहले तो। अब ये बन नहीं पा रहे हैं मतलब गील, बन तो रहे हैं गीले गीले ज़्यादा हो रहे हैं, चिपक रहे हैं। मैंने ली है सूजी और ये सूजी एक पाव से कम होगी हाँ। तो इसमें डाला देसी घी थोड़ा सा और इसको भून लेती हूँ सूजी को अच्छे से और सूजी डालूँगी तब बनाऊँगी लड्डू। मेरे दिमाग में आइडिया है, दिमाग तो मेरा बहुत चलता है, तभी बोलते हैं ना, किसी की छोटी मोटी बात लग जाती है। तो ये देखिए और इसमें थोड़ी थोड़ी करके सूजी डालूँगी और तब इसको बनाऊँगी। तो मैंने सोचा कि सूजी जितना भी इसमें मॉइस्चर है ना, जो गीलापन है, सारे को सूजी सोख लेगी। तो तीन तरह के लड्डू बना लें और मिल्क केक और वैसे जो लड्डू है मेरे व्रत में खाने को हो जाएँगे, अष्टमी वगैरह। मैंने तो बोला बेटे से कि मैं नहीं खाऊँगी, लड़की की दोज है, उसने की है मतलब बहन की बेटी ने, तो तू खाना तो बोल रहा है बेटा कि अभी तो आप गिफ्ट देते हो उसको और तो आप ही खाना, और जब मैं गिफ्ट देने लगूँगा तो फिर आप मत खाना। मैंने बोला कि बेटियों का नहीं खाना चाहिए, तो बोला अभी तो मौसी जी भेजती हैं तो आप खाना, तब तक आप गिफ्ट देते हैं, जिस दिन मैं देने लगूँगा तो मत खाना। तो देखिए अभी मैं लड्डू सूजी के सारे लड्डू बना लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए, और ये देखिए अच्छे से मिल्क केक इतनी टेस्टी बनती है, घर पे बना के देखो आप लोग। और ये देखिए इसको काट दूँगी मैं अभी चाकू लगा के, थोड़ी थोड़ी ठंडी हो गई है, नहीं फिर ज़्यादा जम जाएगी तो चिपकेगी। और अभी निकाल के दिखाती हूँ, और आप भी बना के ज़रूर देखना इस तरह से। और वीडियो कैसा लगा तो I hope मैंने मायके की और उसकी सच्चाई पूरी बता दी आप लोगों को। और आपको मेरी मतलब पूरी स्टोरी सुननी है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, क्या शादी हुई, क्यों नहीं रहती थी मैं ज़्यादा, क्या था क्या नहीं था, तो सब कुछ बताऊंगी। और ये देखिए शाम का टाइम है, तो अभी मैंने साग निकाल के रख दिया फ्रिज में जो काट के रखा था, और बर्तन वगैरह पूरे साफ़ कर दिए हैं, तो पूरी स्लब वगैरह भी साफ़ कर दी। अब चलिए फिर शाम का पूरा क्लियर हो गया है, दूध निकाल के रख दिया चाय के लिए। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी स्टोरी सुननी है। और हाँ, मेरी शादी की वीडियो देखनी है आपको तो बताना मुझे ज़रूर। तो चलिए फिर बाय, कल मिलती हूँ आप लोगों से एक न्यू वीडियो के साथ।